अब इस नए साल में अगर आप अपने bedroom को कलर करवाने के बारे में सोच रहे हैं, चाहते हो कि ऐसा कलर आपके bedroom को लगे जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा दिखे, जो कि आजकल के ट्रेंड के हिसाब से हो, तो आप एकदम सही वीडियो पे आए हो। क्योंकि इस वीडियो में जो कलर हम देखेंगे वो वाकई में आपके bedroom का लुक एक स्टेप आगे लेके जाएंगे और आपका bedroom दिखने में एकदम लाजवाब दिखेगा। तो चलिए हम जानते हैं वो कौन-कौन से कलर है जो कि आपको आपके bedroom को लगवाने चाहिए। पर उससे पहले आपको कुछ चीजें जरूर जान लेनी चाहिए bedroom में कलर करवाने से पहले। देखिए दोस्तों, कलर में मेनली दो टाइप होते हैं, एक होते हैं वार्म कलर और दूसरे होते हैं कूल कलर। अब ये जो वार्म कलर होते हैं ये आपको रूम में एकदम एनर्जेटिक महसूस कराते हैं, वहीं पर कूल कलर आपको रूम में एकदम कंफर्टेबल, रिलैक्स, काम और रिफ्रेश महसूस करवाते हैं। यही कारण होता है जिस वजह से कूल कलर को bedroom के लिए रेकमेंड किया जाता है। और जब भी आपको bedroom को कलर करवाना है उससे पहले आपको ये जरूर ध्यान में रखना चाहिए कि आपके bedroom में आपको ग्लॉसी कलर जो है उन्हें खास करके अवॉइड करना चाहिए। और हाँ, अवॉइड से याद आया, जैसे कि मैंने आपको बहुत सारे वीडियो में भी कहा है कि आपको फ्लोरोसेंट कलर जो है उन्हें भी अपने bedroom के लिए अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ऐसे कलर रोशनी को ज्यादा रिफ्लेक्ट करते हैं, जिस वजह से आपके आंखों के ऊपर स्ट्रेस आ सकता है और आपके दिमाग में भी दर्द हो सकता है। अब जानते हैं colour combination के बारे में। आजकल दो कलर का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज्यादा ट्रेंड में है, जिसमें कि होता यह है कि एक वॉल को डार्क किया जाता है और बाकी तीन वॉल को लाइट कलर में रंग दिया जाता है। अब यहाँ पर पहले colour combination में आपको अगर पिंक कलर पसंद है तो आप तीनों दीवारों के ऊपर लाइट पिंक कलर को कर सकते हैं और जो एक वॉल होगी उसके ऊपर आप डार्क पिंक कलर भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे colour combination की। अगर आपको पर्पल कलर पसंद है तो आप तीनों वॉल को लाइट पर्पल कलर कर सकते हैं और उसके बाद में जो एक वॉल आपकी बच जाएगी उसके ऊपर आप डार्क पर्पल कलर को भी कर सकते हो। पहले दो colour combination जो आपने देखे हैं उसमें आपने ये चीज जरूर नोटिस की होगी कि जो डार्क कलर और लाइट कलर दोनों ही सेम कलर है, पर जरूरी ये नहीं कि आपको हर बार ऐसा करना चाहिए। आप जो है दो अलग-अलग कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि हम आगे चल के देखेंगे। तीसरा colour combination जो है जिसमें आप व्हाइट और ब्लू का इस्तेमाल करेंगे, वहां पर आपको तीन वॉल को व्हाइट कलर करना है और एक वॉल को डार्क नेवी ब्लू करेंगे तो भी दिखने में बहुत ही खूबसूरत दिखाई देगा। उसके बाद नेक्स्ट colour combination है क्रीम एंड ब्राउन। आपकी जो डार्क वॉल होगी उसके लिए आप ब्राउन कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं और तीनों वॉल जो है उसके लिए आप क्रीम कलर का इस्तेमाल करेंगे। इस तरह के colour combination आजकल बहुत ही ज्यादा ट्रेंडिंग में है। और जहां तक बात आती है आपकी डार्क वॉल कौन सी सिलेक्ट करनी चाहिए, तो उसके लिए एक सिंपल idea मैं आपको बताता हूं। अगर आपके बेड के पीछे की वॉल डार्क आती है तो ये दिखने में अच्छी दिखेगी, और जो प्लेन वॉल होगी यानी कि जिसके ऊपर किसी प्रकार की ओपनिंग नहीं होगी, यानी कि ऐसी दीवार जिसके ऊपर आपका दरवाजा या फिर खिड़की नहीं आती है, उस वॉल को आपको डार्क वॉल के लिए चुनना चाहिए। चलिए अगला colour combination जो है वो थोड़ा सा ब्राइटर साइड में है, तो यहाँ पर आप क्रीम और येलो कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। डार्क वॉल के लिए ऑब्वियसली येलो और तीनों जो लाइट कलर वाली वॉल है उसके लिए आप क्रीम कलर का इस्तेमाल कर सकते हो। जैसा कि आप क्लियरली देख सकते हो इस कलर की वजह से इस रूम में अच्छे से रोशनी आ रही है। तो अगर आपके यहाँ पर रोशनी की थोड़ी सी दिक्कत है तो आप इस colour combination की तरफ जा सकते हो। अब अगला colour combination है रेड एंड व्हाइट। तीनों वॉल को व्हाइट कलर करने के बाद एक डार्क वॉल के लिए आप रेड कलर को चुन सकते हैं।
देखिए दोस्तों, व्हाइट कलर जो है वो मेंटेन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, पर इसका फायदा यह होता है कि इसके ऊपर आप किसी भी प्रकार का डार्क कलर का इस्तेमाल आराम के साथ कर सकते हो। अगर आपको रेड कलर के अलावा दूसरा कलर चाहिए तो आप ऑरेंज और व्हाइट ये colour combination भी चुन सकते हैं। जैसा कि आप आगे देख पा रहे होंगे, यहाँ पर इस colour combination की वजह से रूम वाकई में खूबसूरत दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों जो व्हाइट कलर है उसमें अगर आप पर्ल व्हाइट कलर इस्तेमाल करते हैं तो उसके ऊपर आप कौन-कौन से डार्क वॉल कर सकते हैं ये हम आगे देखेंगे। अब यहाँ पर अगली रूम जो है, यहाँ पर आप देख सकते हैं तीनों वॉल के लिए पर्ल व्हाइट कलर का इस्तेमाल किया गया है और उसके बाद में एक डार्क वॉल जो है उसके लिए ब्राउन कलर का इस्तेमाल किया गया है। और वहीं पर इस दूसरे रूम में तीनों वॉल को पर्ल व्हाइट कलर किया गया है और उसके ऊपर पैरेट कलर की शेड को लिया गया है। उसके बाद में अगला colour combination है जिसमें कि लाइट वॉल के लिए आप क्रीम कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं और डार्क वॉल के लिए सैफरॉन कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद बारी आती है लाइट येलो और मरून कलर की। जैसा कि आप अगली इमेज में देख रहे हैं, ये भी कलर दिखने में अच्छा दिखाई देता है। देखिए दोस्तों, ये तो हो गए कलर के कॉम्बिनेशन, पर अगर आप अपने bedroom के लिए सिर्फ एक कलर का चुनाव करना चाहते हैं तो आपके सामने कौन-कौन से ऑप्शन है ये अब हम देखेंगे। bedroom के लिए जब भी आप कलर चुने तो आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है कूल कलर्स का। ये जो कूल कलर होते हैं ये आपको काम, रिलैक्स, रिफ्रेश महसूस करा सकते हैं। तो bedroom में आप sky blue, pink, light grey, beige, brown and cream, lavender and off white, peach and white, इस तरह के कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि सबसे बेस्ट कलर रहेंगे आपके bedroom के लिए। तो देखिए दोस्तों, इतने सारे कलर के कॉम्बिनेशन या फिर कलर के ऑप्शंस आपके सामने होते हैं। आप इनमें से अपने फेवरेट का चुनाव अपने bedroom के लिए कर सकते हैं। और अगर आपके हिसाब से भी कोई colour combination आपको सही लगता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो क्या कर रहे हो दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।